ये Ringtone अपने मोबाइल में लगाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको देखिए सबसे पहले चले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। अपने मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन ये Ringtone आपको देखिए हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ से जाकर सेव कर लेना। सेटिंग में जाने के बाद आपको जो करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए आप अगर सेटिंग में जाकर सर्च करोगे यहाँ पर ऊपर की तरफ थीम, ये देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। लेकिन अगर आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर भी ये सर्च करना चाहो तो यहाँ पर ये मिल जाएगा और इसको आपको ओपन कर लेना है। जब ये आप ओपन कर लोगे ना तो उसके बाद जाना है आपको नीचे की तरफ ऑप्शन है एक, देखिए ये रहा my account, इस my account वाले ऑप्शन में चले जाना है। अभी देखिए आपको क्या करना है, अभी यहाँ पर एक ऑप्शन है Ringtone, आपको दिखाई दे रहा होगा। अलग ऑप्शन पर आपको क्लिक नहीं करना है, अगर अलग ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपका Ringtone नहीं लग पाएगा। हमें अपना Ringtone लगाना है तो Ringtone पर जाना है हमें। हमें देखिए अभी इसमें आपको जो Ringtone लगानी है वो आपको नहीं मिलेगी, वो Ringtone मिलेगी आपको। देखिए यहाँ पर एक प्लस का आइकॉन है कुछ इस प्रकार से, इसमें जाइए। इस प्लस वाले आइकॉन में जाने के बाद आपको जाना है देखिए यहाँ पर फाइल मैनेजर में, अलग किसी पर क्लिक नहीं करना है। देखिए मैंने वो Ringtone पहले से सेव कर रखी है, आप भी सेव कर लीजिए। ये रही हमारी Ringtone. इस Ringtone को यहाँ से क्लिक किया और ओके पर क्लिक कर देना है। अभी वो Ringtone देखिए लगी नहीं है। अभी लगाने के लिए आपको करना क्या है देखिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपकी जो Ringtone है देखिए ये आ चुकी है। ये Ringtone आप कैसे लगा सकते हैं, पहले आपको इसको कट कर देना है। कट करने के बाद आपको वापस जाना है थीम में। वापस जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको वापस जाना है my account में। अभी जाना है आपको Ringtone में। Ringtone में जाने के बाद अभी देखिए जो Ringtone है हमारी ऊपर ही ऊपर आ चुकी है। अभी देखिए आपको क्लिक कौन से पर करना है, क्लिक करना है आपको अप्लाई वाले पर। जब आप अप्लाई वाले पर क्लिक कर दोगे ना तो आपकी Ringtone आप लगा सकोगे बहुत ही आसान तरीके से। यानी कि हम अप्लाई वाले पर क्लिक कर देते हैं और अप्लाई वाले पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं, सिम वन, सिम टू, SIM one message, SIM two message, notification, alarm. अगर आपको यहाँ पर Ringtone लगाना है तो Ringtone लगा दीजिए, नोटिफिकेशन लगाना है तो नोटिफिकेशन लगा दीजिए, अलार्म लगाना है तो अलार्म भी लगा सकते हैं। हमें लगाना है सिम नंबर वन में, तो क्लिक करना है आपको सिम नंबर वन के ऊपर। देखिए अभी आपका जो अप्लाइड है सक्सेसफुली हो चुका है। आपको वापस उसी अप्लाई ऑप्शन पर क्लिक करना है और सिम वन पर फिर से क्लिक करना है। जब आप सिम वन पर क्लिक कर दोगे ना तो आपकी Ringtone वापस अप्लाई हो जाएगी। अभी हमें बैक होना है और देखना है कि वो Ringtone हमारे मोबाइल सिम पर लगी है या नहीं लगी। ये चेक करने के लिए आपको जाना है, देखिए कहाँ पर, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। जब आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाओगे ना तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए नीचे की तरफ ये स्क्रॉल करोगे तो ये रहा साउंड एंड वाइब्रेशन। ये लगभग मोबाइल में नहीं मिलता है, तो ऊपर की तरफ यहाँ पर एक ऑप्शन है सर्च सेटिंग, यहाँ पर आप सर्च कर लीजिए साउंड वाइब्रेशन। अभी देखिए साउंड वाइब्रेशन पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप साउंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपके सामने नोटिफिकेशन आ गया है और यहाँ पर हमने जो Ringtone लगाई थी आप देख सकते हो कि दी गोट पोस्ट वेस्टर्न जो भी Ringtone थी वो लग चुकी है। बहुत ही आसान तरीका था दोस्तों Ringtone लगाने का। अगर आप दूसरे तरीके से अगर Ringtone चेक करना चाहो तो यहाँ पर एक ऑप्शन है, देखिए ये रहा Ringtone का। इस Ringtone वाले ऑप्शन पर ये था और आपको पता चल जाएगा कि Ringtone लगी है या नहीं है। इस प्रकार से आप चेक भी कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। Thank you और मिलते हैं हम नेक्स्ट।